Hi, this is Poonam Sharma and welcome to Sadbhavna news. Madhya Pradesh में अब महिलाओं के खिलाफ गंभीर अपराध करने वाले लोगों के Driving license सस्पेंड किए जाएंगे। इस संबंध में परिवहन आयुक्त ने आदेश जारी किए हैं। ये आदेश सभी क्षेत्रीय अतिरिक्त और जिला परिवहन अधिकारियों को किए गए हैं। आदेश के तहत Supreme Court Committee on Road Safety क्रियान्वयन समिति PTRI पुलिस मुख्यालय से प्राप्त निर्देश के अनुसार प्रदेश में किसी भी Driving license धारक द्वारा महिलाओं के खिलाफ कोई गंभीर प्रकार के अपराध किए जाने की सूचना पुलिस विभाग या दूसरे विभाग से प्राप्त होने पर ऐसे लाइसेंस चालकों के लाइसेंस सस्पेंड किए जाएंगे। साथ ही इस आदेश में ये भी निर्देश दिए गए हैं कि नवीन व्यावसायिक लाइसेंस जारी किए जाने के पूर्व पुलिस विभाग के जिम्मेदार अधिकारियों से चरित्र सत्यापन के आधार पर लाइसेंस जारी किया जाना सुनिश्चित होगा। परिवहन आयुक्त ये आदेश सभी परिवहन अधिकारियों को जारी किए हैं। परिवहन आयुक्त मुकेश जैन ने कहा कि पुलिस मुख्यालय से इस संबंध में निर्देश मिले हैं और इसी निर्देश के तहत सभी परिवहन अधिकारियों को इसका पालन करना है। इसकी जानकारी पुलिस या फिर दूसरे विभागों के द्वारा प्राप्त की जाएगी। यदि विभाग इस संबंध में महिला अपराधों को लेकर किसी लाइसेंसधारी की जानकारी भेजते हैं तो उस जानकारी पर तत्काल संज्ञान लेकर जिला परिवहन अधिकारी या फिर दूसरे परिवहन अधिकारी तत्काल एक्शन लेंगे। साथ ही ऐसे सभी लोगों के लाइसेंस सस्पेंड करने की कार्रवाई की जाएगी। महिला सुरक्षा के चलते Madhya Pradesh सरकार के द्वारा ये कदम उठाया गया है। हालांकि इससे पहले भी दो साल पहले इस तरीके के आदेश परिवहन विभाग की तरफ से जारी किए गए थे। इस आदेश के तहत कई लोगों के लाइसेंस सस्पेंड करने का काम विभाग के द्वारा किया गया था। उस दौरान भी पुलिस और दूसरे विभाग के द्वारा महिला अपराध करने वाले लोगों की जानकारी विभाग को मिली जानकारी के आधार पर लाइसेंस सस्पेंड करने की कार्रवाई की गई थी। साथ ही नवीन लाइसेंस जारी करने से पहले पुलिस विभाग द्वारा चरित्र सत्यापन और पुलिस की रिपोर्ट जरूरी की गई थी। तमाम नियम एक बार फिर सरकार की तरफ से Madhya Pradesh में लागू किए गए हैं। इसके पीछे सरकार की मंशा है कि गंभीर अपराध करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देश के बाद Madhya Pradesh में महिला सुरक्षा को लेकर तमाम अभियान चलाए जा रहे हैं। महिला अपराध करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। साथ ही जनता में महिला अपराध और महिलाओं के सम्मान के लिए जागरूकता फैलाने के लिए भी सम्मान और पंख जैसे आयोजन किए जा रहे हैं। Madhya Pradesh पुलिस के साथ सरकार के दूसरे विभाग लगातार अभियान से जुड़कर लोगों को जागरूक करने का भी काम कर रहे हैं।
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.